दोस्तों आज के इस वीडियो में बताएंगे ludo king online mode में अपने दोस्तों के साथ कैसे खेलते हैं, खेलते समय वॉइस चैट कैसे करते हैं, टाइपिंग करके मैसेज कैसे करते हैं, इमोजी कैसे भेजते हैं। तो हर एक फीचर को स्टेप बाय स्टेप मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाके यूज करके दिखाने वाले, ताकि आपको बहुत आसानी से समझ में आ सके। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला। अगर आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देख लेते हैं तो ludo king online कैसे खेला जाता है ये आपको पूरा जानकारी हो जाएगा। तो प्लीज़ अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्त आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अपने मोबाइल में ludo king एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अगर नहीं है तो प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिएगा और ओपन करने पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे हमें चार ऑप्शन मिलते हैं गेम खेलने के और चारों का चारों अलग-अलग है। सब में आप अलग तरीके से गेम खेलेंगे, अलग-अलग फीचर मिलेगा। तो चलिए एक एक करके समझते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या फीचर मिलते हैं, किस तरीके से गेम खेल सकते हैं। तो जो सबसे पहला है प्ले ऑनलाइन। इसमें दोस्त आपको रैंडमली किसी भी पर्सन के साथ कनेक्ट कर दिया जाएगा, उसी के साथ आपको गेम खेलना होगा। और इसमें फीचर भी बहुत ही कम मिलते हैं। इसमें उसके साथ चैटिंग तो कर सकते हैं पर टाइपिंग करके चैटिंग नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कमेंट करके बोलते हैं कि हमें चैटिंग का ऑप्शन तो मिल रहा है पर वहाँ पे टाइपिंग का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो अगर आप पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके गेम खेलेंगे तो टाइपिंग करके चैटिंग करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। तो कब मिलेगा ये भी आपको बताने वाले हैं। अब बात करते हैं दूसरे वाले ऑप्शन का, प्ले विथ फ्रेंड्स। इसमें दोस्त आप अपने दोस्तों के साथ कनेक्ट करके खेल सकते हैं, जिसके साथ भी आप खेलना चाहते हैं। जैसे कि आपका दोस्त कोई दिल्ली में बैठा हुआ है, उसके साथ आप गेम खेलना चाहते हैं तो दूसरे वाले ऑप्शन से कनेक्ट करके आप खेल सकते हैं। और इसमें आपको सबसे ज़्यादा फीचर दिए जाते हैं। क्यों दिए जाते हैं? क्योंकि आप अपने दोस्तों के साथ खेल रहे हैं ना, तो उसके साथ आप टाइपिंग करके चैटिंग भी कर सकते हैं, इसी के साथ वॉइस चैट भी कर सकते हैं, मतलब बोल बोल के बातें करते हुए लूडो का मज़ा उठा सकते हैं। इसमें स्पीकर का भी सिंबल दिया हुआ है, इसका मतलब वॉइस चैट कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा फीचर आपको इसी में मिलता है और सबसे ज़्यादा आज़ादी भी मिलता है कि आप अपने दोस्तों के साथ कनेक्ट करके गेम खेल सकते हैं। और अब बात करते हैं निचले वाला। निचले वाला दोनों दोस्तों ऑफलाइन मोड का है। ऑफलाइन मोड में तो पता ही है, एक कंप्यूटर के साथ खेला जाता है और दूसरा होता है पास एंड प्ले। अगर आपका चार दोस्त एक जगह है तो पास एंड प्ले चालू कीजिए और एक साथ बैठ के गेम खेलिए, जैसे कि पहले से खेला हुआ जाता है। तो ऊपर वाला दोनों में से आपको सबसे ज़्यादा पसंद कौन सा है? निश्चित है कि दूसरा वाला आएगा, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा आज़ादी मिलता है और सबसे ज़्यादा फीचर भी मिलता है। तो चलिए इस पर क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे कलर सेलेक्ट करना होगा कि कौन सा कलर लेके आप खेलना चाहते हैं। तो रेड ऑलरेडी सेलेक्टेड है।
इसके बाद यहाँ पे क्रिएट का बटन है। दोस्तों यहाँ पे ना room code क्रिएट करना होता है, एक रूम बनाना होता है और उस रूम में जितने दोस्त के साथ खेलना चाहते हैं उतने दोस्त को उस रूम को कोड शेयर कीजिए और ज्वाइन हो जाएंगे और उसके साथ आपको गेम खेलना होगा। तो अगर आपका रूम दोस्त क्रिएट कर चुका है पहले से तो सिर्फ आपको ज्वाइन होना है। तो ज्वाइन पे क्लिक कीजिएगा और उस दोस्त से आपको room code का नंबर पूछ लेना है और यहाँ पे इंटर करके ज्वाइन रूम पे क्लिक करते ही आप ज्वाइन हो जाएंगे। या फिर आपको ही क्रिएट करना है तो क्रिएट के बटन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद एक नीचे फीचर आ रहा है वॉइस चैट, मतलब अगर आप वॉइस चैट का फीचर के साथ गेम खेलना चाहते हैं तो टिक कर दीजिएगा, अगर नहीं चाहते हैं तो अनटिक कर दीजिएगा। तो कौन नहीं इस फीचर का लाभ लेना चाहते तो टिक छोड़ देना है। इसके नीचे आपको यहाँ पे कॉइन सेलेक्ट करना है, कितने कॉइन के साथ आप एंट्री करना चाहते हैं। तो जितना कम हो उतना सही होगा, तो कम से कम 100 कॉइन आपको लगाना होगा। इसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे गेम का मोड आ गया, किस मोड में आप गेम को खेलना चाहते हैं, क्लासिक, पॉपुलर, क्विक। तो क्लासिक सही है। अब दोस्तों क्रिएट रूम पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि वॉइस चैट वाला जो फीचर हम टिक किए हैं ना, जिसमें बातें करते हुए लूडो का मज़ा उठा सकते हैं, वो पेड है। उसके लिए हमें पैसे देने पड़ते, उसके बाद ही उस फीचर का लाभ उठा सकते हैं। लेकिन दोस्तों हम लोग ऐसे हैं कि फीचर का लाभ तो उठाना चाहते हैं पर उसके लिए पैसा देना बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं। तो उसका कोई उपाय है? जी बिल्कुल उपाय है। उसका उपाय ये है कि उसके लिए आपको एक बार ऐड देखना होगा। एक बार जब आप ऐड देख लेंगे उसके बाद बिल्कुल फ्री में उसका लाभ उठा सकते हैं। और अगली बार देखना होगा तो मतलब अगली बार उस फीचर का लाभ उठाना होगा तो अगली बार भी आपको एक बार ऐड देखना होगा, उसके बाद बिल्कुल फ्री में उस फीचर का लाभ उठा सकते हैं। तो चलिए ऐड देखने में क्या जाता है, पैसा तो नहीं ना लगेगा। तो ऐड देखने के लिए रिफिल टॉक टाइम का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे तो ऐड चालू हो जाएगा। ऐड देखने के बाद फिर से वही पेज आ चुका है कि कौन से मोड में आप गेम को खेलना चाहते हैं। तो क्लासिक सही है। अब क्रिएट रूम पे क्लिक करना है। तो room code क्रिएट हो चुका है। अब आप जिस भी दोस्तों के साथ गेम खेलना चाहते हैं उसको ये room code शेयर करना है, बोलना है कि इस room code को इंटर करके तुम ज्वाइन हो जाओ। तो चलिए अभी मेरे पास एक दूसरा मोबाइल है, उस मोबाइल से ही हम ज्वाइन हो जाते हैं। तो ज्वाइन हो चुके हैं, चलिए गेम को स्टार्ट करते हैं। तो प्ले वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं गेम स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे हर एक फीचर को स्टेप बाय स्टेप यूज करके बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पे आप टाइपिंग करके चैटिंग कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। उसके लिए मेरा जो फोटो दिख रहा है उसके जस्ट ऊपर में चैटिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए कीबोर्ड आ जाएगा, जो भी टाइप करना है टाइप करेंगे, सेंड वाले बटन पे क्लिक करते ही मैसेज चला जाएगा। तो इस तरीके से आप टाइपिंग करके चैटिंग कर सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं दूसरे फीचर का, इमोजी कैसे भेज सकते हैं। इमोजी भेजना बहुत ही सिंपल है। अगर आपने चार दोस्तों को कनेक्ट करके रखे हुए तो जिस दोस्तों को इमोजी भेजना है उसके ऊपर में इमोजी का बॉक्स आ रहा है, गिफ्ट बॉक्स जैसा, इस पर क्लिक कीजिएगा तो पूरा इमोजी आ जाएगा। जो भी इमोजी भेजना चाहते हैं उस पर क्लिक करते हैं वो इमोजी चला जाएगा। इतना सिंपल है। तो अब आते हैं सबसे लास्ट और सबसे मेन फीचर पे, जो कि है कि अपने दोस्त के साथ वॉइस चैट कैसे कर सकते हैं, बोल बोल के लूडो खेलने के मज़ा को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल ट्रिक है। यहाँ पे माइक बना हुआ है और माइक पे ना रेड कलर का एक डॉट जैसा है। वो दोस्तों इसलिए है क्योंकि माइक अभी बंद है, माइक को चालू करना होगा। तो चालू कैसे करेंगे, उस पर क्लिक करेंगे तो वॉइस चैट और माइक्रोफोन दोनों का दोनों ऑफ है, इसको अभी चालू करना होगा। तो इस पर क्लिक करेंगे तो ऑन हो जाएगा। और अपने दोस्त को भी बोलना है कि आप सब भी अपने अपने माइक्रोफोन और वॉइस चैट के फीचर को ऑन कर लें। तो जैसे ही ऑन हो जाएगा तो आपका आवाज़ आपका दोस्त सुनेगा और आपके दोस्त का आवाज़ आप सुनने लगेंगे। तो इस तरीके से कन्वर्सेशन आपका चालू हो जाएगा और बोल बोल के बातें करना शुरू हो जाएगा। ये दोस्तों प्रैक्टिकली अभी इसलिए नहीं करके दिखा सकते क्योंकि जैसे ही अपना माइक्रोफोन ऑन करेंगे ना, वैसे ही जो आप ऑडियो सुन रहे, आवाज़ सुन रहे, ये बंद हो जाएगा, रिकॉर्ड ही नहीं हो पाएगा। तो फिर क्या हम आपको वीडियो में क्या दिखा पाएंगे? जब कुछ हम बोल के आपको समझा ही नहीं पाएंगे तो फिर वो दिखाने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो इसलिए आप प्रैक्टिकली यूज़ कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट काम करता है। ludo king का ऑफिशियल है। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। लूडो से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।